नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? आशा करता हूँ मस्त होंगे। दोस्तों, अभी के समय पर बारिश हमारी स्टार्ट है और हम देख रहे हैं कि काफ़ी किसान भाइयों की बेड बन चुकी है, मल्चिंग उनकी हो चुकी है। अब उनके मन में एक ही सवाल उठता है कि July के महीने में कौन सी फसल लगानी चाहिए ताकि हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा सकें, क्योंकि पिछला जो साल रहा अभी बहुत ख़राब साल रहा हमारे। किसान भाई जो भी सब्जी की खेती कर रहे हों, उनने देखा होगा कि पिछले साल इतना घाटा हुआ, आपने कोई भी फसल लगाई हुई आपको घाटा ही घाटा हुआ है। लेकिन इस साल हमें कुछ रणनीति के हिसाब से काम करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि हम July के महीने में कौन सी फसल लगाएं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हो सके। अगेती फसलें होंगी, उन फसलों का यदि आप लेते हैं तो आपको निश्चित है कि ज़्यादा ज़्यादा मुनाफा मिलेगा, क्योंकि उनके रेट आपको ज़्यादा मिलने वाले हैं। इस वीडियो हम तीन प्रकार की फसलों को लेंगे। पहली जो फसल होगी वो झाड़ीनुमा होगी, जैसे मिर्च और टमाटर वगैरह। दूसरी होगी हमारी बेलवर्गी। और वीडियो के अंत में हम जानेंगे उन फसलों को जो कि हमें कम समय पर ज़्यादा मुनाफा देने की क्षमता रखती हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। ये आपका अपना चैनल है, इससे पहले आपको जो भी जानकारी दी जाती है यदि वो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य किसान भाइयों को इसका लाभ हो सके। तो सबसे पहले हम जानते हैं झाड़ीनुमा फसलों को। तो झाड़ीनुमा फसलों में बैगन, baigan ki kheti यदि आप अभी करते हैं, आपने देखा होगा कि फिर आपको मुनाफा कमाने से कोई नहीं रोक सकता, उसके रेट नहीं मिलते हैं। लेकिन यदि आपने स्टेम बोरर और फ्रूट बोरर को कंट्रोल नहीं किया तो फिर आपको तोड़ना भी भूल जाएंगे। आप तोड़ेंगे, फल पूरे कीड़े वाले निकलेंगे, तो आप उसको मार्केट में क्या ले जाएंगे। तो उसका जो कंट्रोल है वो एक ही है, वो है फेरोमोन ट्रैप। बहुत ही सस्ता है, आपको कम से कम दस लगाने चाहिए प्रति एकड़ के हिसाब से, और उसकी जो रेट है वो लगभग अस्सी रुपये के लगभग आपको एक फेरोमोन ट्रैप मिल जाता है। दस लगाते हैं, आठ सौ रुपये आपका काम हो जाता है और वो लगभग पंद्रह दिन से लेकर एक महीने तक आपका काम करता है। शुरुआती स्टेज से ही आपको लगाने चाहिए। अब केमिकल की बात करते हैं तो केमिकल में हम देखते हैं कि उड़ने वाले पतंग, यानी जो उनके पतंग होते हैं, जो उसकी एडल्ट मक्खी होती है, वो आप देखेंगे कि उसको हमें मारना पड़ता है, लेकिन वो मरती नहीं है, उससे फेरोमोन ट्रैप में ट्रैप होती है। फिर भी हम कोशिश करते हैं, तो उसके लिए आप कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड, इमिडाक्लोप्रिड और आपका थाइमेथॉक्सम, इनकी जो मात्रा है आप बारी बारी से दे सकते हैं। दूसरी फसल में हमारी टमाटर फसल, टमाटर की फसल तो ऐसी फसल है जो कि आपको यदि उसके रेट मिल जाए तो क्या कहने, तो उसके लिए आप अभी नर्सरी तैयार कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया समय है, आप लास्ट July तक उसकी टीपी करें तो वो अगती फसल कहलाती है आपकी। और एक अगस्त से लेकर पंद्रह अगस्त तक जो भी फसल लगाई जाती है ये बहुत ही बढ़िया समय है। लेकिन फिर भी हम देख रहे हैं कि अगेती में हमें रेट बढ़िया मिलते हैं, तो आप लास्ट July तक उसी टीपी करें। अभी आप नर्सरी तैयार करें, हमारी नर्सरी भी तैयार होने वाली, तो हमने इसका काम चालू कर दिया है। बैगन हमारा टीपी हो चुका है। पीछे आप जो फसल देख रहे हैं हमारी ये खीरे की फसल है। टमाटर की फसल में वेराइटी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वेराइटियों में हम देखते हैं कि हमें ऐसी वेराइटी का चयन करना पड़ता है जो हाई टेम्परेचर को सहन कर सके। दूसरा, अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट और बैक्टीरियल ब्लाइट के प्रति संवेदनशील ज़्यादा ना हो, यानी उसमें इतनी क्षमता हो कि वो इनको सहन कर सके। तो ऐसी वेराइटी को चयन करना चाहिए। उन वेराइटियों में देखते हैं कि आपका साहो बहुत ही बढ़िया वेराइटी है, आपके टमाटर में अभिलाष टमाटर सेमिस कंपनी का बहुत ही बढ़िया है, हिम सोना को लगा सकते हैं, हिम शिखर को लगा सकते हैं। आप चाहें तो एक बहुत ही बढ़िया वेराइटी है इसमें बी ए एस एफ की परी के नाम से, उसको भी आप चयन कर सकते हैं। ये लगभग पचपन से साठ दिन में आपकी फल देना स्टार्ट हो जाती है, मतलब बहुत ही अर्ली है, ठीक है, कम समय पर इसमें उत्पादन आपका चालू हो जाता है, तो उसका भी आप चयन कर सकते हैं। सबसे बड़ी समस्या आती है इसमें ब्लाइट की, तो ब्लाइट को आप कंट्रोल करें। और यदि आपको ब्लाइट के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए हो, उसके नियंत्रण के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए हो, तो आप आई बटन पर जाके हमारी वीडियो टमाटर के बारे में काफ़ी है, विस्तार से मैं टमाटर की फसल के बारे में बताया हुआ है, उनकी समस्याओं के बारे में भी और सारी चीज़ें, ठीक है, तो आप आई बटन पर जाके उसको देख सकते हैं। तीसरी फसल दोस्तों मिर्च। मिर्च एक ऐसी फसल है जो कि यदि आप अगेती लगा लेते हैं और इसके मार्केट पर आप देखेंगे कि पूरी बरसात उसके रेट बढ़िया रहते हैं, ठीक है, अक्टूबर के महीने तक हम देखते हैं रेट बढ़िया मिलते हैं, तो आप हरी मिर्च का भी चयन कर सकते हैं। आप चाहे तो शिमला मिर्च का भी चयन कर सकते हैं, अगेती शिमला मिर्च के भी बहुत ही बढ़िया रेट, ठीक है। पांचवी फसल है हमारी भिंडी। भिंडी एक ऐसी फसल है जो कि बरसात के महीनों पर आपको ज़्यादा उत्पादन देती है अन्य सीजनों के अलावा, ठीक है। तो आप भिंडी की खेती कर सकते हैं। भिंडी में अच्छी वेराइटियाँ लें, आप ऐसी वेराइटियाँ लें जो कि जल्दी कड़ी ना हो आपकी, ठीक है। तो उनमें आप देखते हैं राधिका सीड जो है बहुत ही बढ़िया है, आपका मिर्माता कंपनी का आता है, वो आपका, आप उसका चयन कर सकते हैं। फूल गोभी आप देखें तो आपको बहुत ही कम लागत पर ज़्यादा मुनाफा देने वाली फसल है यदि आप उसको संभाल लेते हैं तो। लेकिन बरसात के समय पर उसमें बहुत ही समस्याएं आती हैं। अब समस्याओं में सबसे बड़ी जो समस्या आती है, एक तो सबसे बड़ी समस्या आती है इसमें पौधे गलन की, पत्तियां गलती हैं उसमें, ठीक है, फंगस की समस्या बहुत ही बड़ी समस्या है उनमें। दूसरा, जब आपके फूल निकलते हैं फूल गोभी के, तो उस समय पर इल्लियों की समस्या काफ़ी आती है। वो हाई टेम्परेचर के कारण आपकी जो फूल गोभी की फसल है वो उतनी बढ़िया होती नहीं। लेकिन यदि आप उसका मेंटेनेंस कर लेते हैं तो आप देखते हैं कि आपका गणेश जी के समय पर से लेके आप दशहरा के समय, दिवाली समय तक देखें आप, तो आपको उसके रेट बहुत ही बढ़िया मिलते हैं। ये रेट की तो गारंटी है, आप फसल बस पाल रहे हैं, ठीक है। रेट की बहुत ही बढ़िया स्थिति रहती है आपकी, तो उसमें रेट की कोई चिंता नहीं, तो रेट की तो कोई चिंता नहीं है। आप फसल को बस संभाल लें, इसमें फंगस को आप संभालना होगा, इल्लियों को आपको संभालना पड़ेगा, तो आपको मुनाफा कमाने से कोई नहीं रोक सकता। ये हो गई हमारी झाड़ियों में फसलें। अब हम जानते हैं बेलवर्गीय फसलों के बारे में। तो बेलवर्गीय फसलों में जानने से पहले मैं आपको बता दूँ, यदि जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक करें और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों समय निकाल कर हमें वीडियो बनाना पड़ता है, इसलिए थोड़ी हमारी मेहनत को भी देखें आप और वीडियो को लाइक जरूर करें। अब हम जानते हैं बेलवर्गीय फसलों में, तो बेलवर्गीय फसलों में करेला और करेली। करेला अलग होता है, करेली अलग होती है। करेला आपका लंबा होता है, करेली आपकी छोटी है, देसी से है। तो छोटे करेले के रेट हमें ज़्यादा मिलते हैं बड़े करेले की अपेक्षा, लेकिन उत्पादन हम देखते हैं करेले का ज़्यादा मिलता है हमें। तो आप किसी का भी चयन करें अपने एरिया के हिसाब से, आप डिमांड देखें कि अपने एरिया में किसकी डिमांड ज़्यादा है, उसके हिसाब से चयन कर सकते हैं। तो करेला बहुत ही बढ़िया फसल है, इसके रेट आपको बीस रुपये से ऊपर ही मिलते हैं। आपने देखा होगा कि करेले के रेट अधिकतर कम नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये रही हमारी करेले की फसल। दूसरा है बीन्स की फसल। बीन्स में हम देखते हैं कि जैसे मोरेलेटा की जो आपकी आती है फ्रेंच बीन्स, बहुत बढ़िया वैरायटी है वो, उसका भी चयन कर सकते हैं आप चाहें तो। स्नैक बीन्स या हमारी गोमती आती है अंकुर सीड की, बहुत ही बढ़िया वैरायटी है। छोटे में आती है वो, ज़्यादा लंबा साइज उसका होता नहीं है। नामधारी की एक स्नैक बीन्स आती है, यानी स्नैक बीन्स का मतलब होता है लॉन्ग बीन्स, ठीक है। लॉन्ग बीन्स भी आप चयन कर सकते हैं, बहुत ही लंबाई उसकी होती है और फलों को जो वेट है वो ज़्यादा आता है, तोड़ने में भी काफ़ी आसानी होती है, तो उसे भी आप चयन कर सकते हैं। रेट की तो कोई बात ही नहीं है, रेट आपको मिलना ही मिलना है, ठीक है। तीसरी फसल है दोस्तों इसमें खीरा। खीरा हमारी फेवरेट फसल है और हम हर साल इसको लगाते हैं और इसके रेट यदि आपको आठ से दस रुपये मिल गए तो आप अच्छा उत्पादन होने के कारण इसमें बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि इसकी जो हार्वेस्टिंग है वो ज़्यादा आती है, ठीक है। ज़्यादा ऐसे आती है कि आप दूसरी फसलों को एकड़ मान लो चार कुंटल निकालेंगे तो इसको आप दस कुंटल निकालेंगे, इतना फ़र्क होता है। तो उत्पादन ज़्यादा मिलता है आपको, रेट थोड़े कम ही मिल जाते हैं, तब उसका बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। खीरा में आप वेराइटियाँ देखें तो वेराइटियों में जो क्रिस वेराइटी है बहुत ही बढ़िया वेराइटी है। दूसरा हमने जो इस बार लगाई हुई है वो है इंडो जारन की जारा वेराइटी। जारा वेराइटी बहुत ही बढ़िया वेराइटी है। थोड़ा ये जो है लगभग पैंतालीस दिन तक चलती है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। नई वेराइटी है, हमने पहली बार लगाई है, इसका अपडेट हम आपको देते रहेंगे। हमने दो एकड़ पर लगाई हुई, एक एकड़ ये और एक एकड़ आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं। तो आप खीरे का भी चयन कर सकते हैं। जितने में टमाटर आपका फलना स्टार्ट होता है उतने समय पर आपके खीरे की फसल आप हार्वेस्टिंग आपकी समाप्त हो जाती है और आपको दो पैसे छोड़ भी जाती है। अब हम बात करते हैं वीडियो की विशेष बात की। विशेष बात में बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चलिए अब हम जानते हैं हमारी विशेष बात को। तो विशेष बात में हम कम समय पर ज़्यादा उत्पादन देने वाली फसलों के बारे में आपको बता रहे हैं। तो उनमें सबसे पहली जो फसल है वो है हरी प्याज। आप लास्ट July में हरी प्याज लगा लें, आप देखेंगे कि आपको हर साल उसके रेट बहुत ही बढ़िया मिलते हैं। दूसरा है धनिया। धनिया को पालना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन फंगी साइड को अच्छे से आप इस्तेमाल करते हैं और आपकी ज़मीन पर यदि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी है, उसमें जल भराव नहीं होता है, तो आप धनिया की फसल को ले सकते हैं। तीसरी फसल है मूली। मूली भी ऐसी फसलें हैं, यदि आपकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी है ज़मीन की तो आप मूली की फसल ले लें, उसके जो रेट है आपको बीस रुपये से ऊपर ही मिलेंगे और मूली की फसल में बीस रुपये के रेट मिलना यानी बहुत ही बड़ी बात होती है। इसके बाद चौथी फसल दोस्तों पालक। आपकी ज़मीन यदि उसकी जो मिट्टी है वो भुरभुरी हो, दूसरा उसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा हो, यानी आज पानी गिरा आपने एक घंटे बाद उसमें चल पाए आप, तो फिर आप देखेंगे कि ऐसी ज़मीन पर पालक बहुत ही बढ़िया होती है। पालक क्या, धनिया है, मूली है, ये सारी फसलें ऐसी ज़मीनों पर बहुत ही बढ़िया होती हैं। जबकि यदि आपकी हल्की ज़मीन है, काली मिट्टी को छोड़कर, काली मिट्टी पर तो संभव नहीं। आप देखें हमारे अभी फार्म पर चलना मुश्किल है, ठीक है। आप यहाँ से वहाँ नहीं चल पाएंगे, आप जूतों को लेकर तो जा ही नहीं सकते, ठीक है। आपको पैंट आपको ऊपर चढ़ाना पड़ेगा और उसके बाद आप फिर भगवान का नाम लेकर निकल पाए, बस यही होता है। बाकी आसान नहीं है हमारी काली मिट्टी पर खेती करना, लेकिन करते हैं, क्या करें, आ, हमें तो करना ही पड़ेगा। तो ये ऐसी फसलें हैं जिनको आप लगाकर कम समय पर ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। मैंने जो आपको ये फसलें बताई हैं ये ऐसी फसलें हैं जिनके आपको रेट मिलना निश्चित है यदि आप July पर काश्त कर लेते हैं। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि हाँ, इन फसलों में से किसी भी एक फसल के बारे में या दो फसलों के बारे में आपको विस्तार रूप से जानकारी चाहिए हो तो वैसे तो हमारे चैनल पर उपलब्ध है, मगर फिर भी हम यदि आप कहते हैं तो फिर अगला जो वीडियो हम उस पर ला देंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं विराम देते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।